So hello friend, welcome to exam Guruji. आज हम आपके लिए टॉप 20 का पार्ट नंबर 8 लेके आए हैं। तो इससे पहले हम सात डिस्कस कर चुके हैं पार्ट, तो अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो आप वीडियो देख सकते हैं, हमने प्लेलिस्ट बना कर रखी है टॉप 20 के, के नाम से। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। तो देखिए हमारे पास जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो बोल रहा है कि हाई टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर होगा। हाई टेम्परेचर देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा डिफ़िकल्ट लेवल का बना के दिया है इन लोगों ने। तो ऐसा नहीं पूछा गया कि भाई हाई टेम्परेचर किसका है, सॉइल का है, कंक्रीट का है, सीमेंट का है। आपको पता है कि हम इंजीनियरिंग पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर यही सब आएगा कि सीमेंट का है, कंक्रीट का है, सॉइल, सैंड, कुछ इन सभी का ही आएगा, बाकी किसी और का नहीं आएगा कि भाई जो हाई टेम्परेचर है वो किसी आदमी के लिए है। हाँ, हो सकता है कि जीके वाला सेक्शन जो होता है वहाँ पर आपसे पूछा जा सकता है कि हाई टेम्परेचर किसके लिए होता है। तो यहाँ पे सॉइल की बात नहीं, इंजीनियरिंग की बात हो रही है तो इंजीनियरिंग मटेरियल के बारे में ही होगा। तो देखिए कंक्रीट, कंक्रीट सभी में कंक्रीट ही बताया गया है। तो क्या होगा अगर आपका हाई टेम्परेचर होगा तो कंक्रीट पर क्या इफेक्ट पड़ेगा? तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लो, साथ में बेल आइकन को दबा लो। तो इस क्वेश्चन में हमारा जो आंसर रहेगा वो decrease the strength of concrete. जितना ज़्यादा आपका टेम्परेचर होगा उतनी ज़्यादा आपकी स्ट्रेंथ जो होती है कंक्रीट की वो कम होती है। क्यों? क्योंकि जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है कंक्रीट के लिए, जो हमारा IS code कहता है 27 प्लस माइनस थ्री डिग्री सेल्सियस जो होता है वो माना गया है। वैसे जो कंक्रीट का कार्य आपको करना है, काम करना है, तो 15 से लेकर 37 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर जो होता है वो रेंज होती है। अगर 38 डिग्री से लेकर 38 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा हो या फिर 4.5 डिग्री सेल्सियस से कम हो तो उससे आपको थोड़ी बहुत प्रिकॉशन जो होती है वो याद रखनी होती है कि भाई कंक्रीट का कार्य आपको करना है तो थोड़ी बहुत प्रिकॉशन तो आपको ध्यान में रखनी ही होती है। अगर आपका टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो उससे आपको क्या होता है, कंक्रीट की जो प्रोसेस होती है, हार्डन की प्रोसेस जो होती है हार्ड होने की, वो बहुत ही जल्दी हो जाएगी अगर आपका टेम्परेचर ज़्यादा होगा। तो क्यूरिंग पीरियड जो रहेगा, क्यूरिंग जब भी आप करेंगे तो हमारा जो पानी होगा वो बहुत ही जल्दी इवेपोरेट हो जाएगा, बहुत ही जल्दी सूख जाएगा हाई टेम्परेचर की वजह से। तो इस वजह से आपको क्रैक जो होते हैं वो देखने को मिलते हैं, जिस वजह से हमारी कंक्रीट की स्ट्रेंथ जो होती है वो कम हो जाती है। ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, तो क्वेश्चन बोल रहा है कि रेसिप्रोकल लेवलिंग एलिमिनेट। क्वेश्चन का मीनिंग है कि रेसिप्रोकल लेवलिंग जो होती है वो खत्म होती है इन चारों में से किससे, किससे खत्म होती है रेसिप्रोकल लेवलिंग जो होती है वो। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
तो कमेंट बॉक्स में यार अपना स्कोर जो है वो ज़रूर लिखें, क्योंकि मैं आंसर ऐसा तो है नहीं कि आपको पहले ही आंसर बता दे रहा हूँ क्वेश्चन पढ़ने से पहले कि भाई हाँ इसका आंसर ये होगा, ऐसा नहीं है। क्वेश्चन हम सबसे पहले पढ़ते हैं, उसके बाद आप भी अपना आंसर लगा सकते हैं। इससे आपको एक जो मॉक टेस्ट होता है, जो बड़ी बड़ी वेबसाइट वगैरह है वो आपको पेड मॉक टेस्ट प्रोवाइड करती है, तो वैसा आपको फील होना चाहिए कि भाई हम पेड जो है मॉक टेस्ट लगा रहे हैं और हमने इतना स्कोर जो है ऑब्टेन किया है। तो आपके लिए ही अच्छा है, आपको कहीं पैसे देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए रेसिप्रोकल लेवलिंग जो होती है वो किसको ख़त्म करती है, collimation, curvature and refraction error, ये तीनों एरर जो होते हैं इनको ये ख़त्म कर सकती है। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन देखिए, proper proportioning of concrete ensure. अगर आपका प्रॉपर प्रोपोर्शनिंग, जैसे कि जो रेशो होता है एम ट्वेंटी का रेशो है, मान के चलो वन रेशो, मान के चलो नहीं सही actual ratio one ratio one point five ratio three, ये एक्चुअल रेशो होता है एम ट्वेंटी का। तो चलो हम एम पंद्रह का ही ले लेते हैं, क्योंकि खासकर वह एक one ratio two ratio four सभी को यही पता होता है कि भाई हाँ रेशो यही है, तो ये वाला रेशो ले लेते हैं। तो ये अगर हम प्रॉपर इसी को ही यूज करते हैं तो इससे क्या सुनिश्चित होता है, इंश्योर होता है कि हमें क्या मिलेगा, क्वेश्चन ये पूछ रहा है। तो एक दो चार, ये हमने पूरा बिल्कुल वॉल्यूम से इसको ही यूज किया है। आ, हमने ऐसा नहीं किया कि भाई एक एक कर दिया हमने कि एक, एक पाँच चार की जगह पाँच कर दिया, ऐसा नहीं किया, पूरा ही करेक्ट प्रोपोर्शन हमने लिया है। तो उससे क्या होगा कि हमें जो डिज़ायर जो स्ट्रेंथ होगी, हम हम चाह रहे हैं कि भाई हमें हंड्रेड परसेंट स्ट्रेंथ मिले, तो हमें वो मिलेगी। वर्केबिलिटी भी हमें वही मिलेगी जो हम चाहते हैं। एंड उसके बाद ड्यूरेबिलिटी जो होती है वो भी हमें वही मिलेगी कि भाई इतने सालों तक वो टिकनी चाहिए, तो हमें ड्यूरेबिलिटी वही मिलेगी। एंड उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट वाटर टाइटनेस जो होती है स्ट्रक्चर की वो भी मिलती है। तो ये प्रॉपर प्रोपोर्शनिंग जो होती है कंक्रीट की वो करने से हमें मिलती है। ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्यूरिंग। क्यूरिंग क्या है भाई? अब क्यूरिंग क्या है? क्यूरिंग जो होती है वो श्रिंकेज जो होती है कंक्रीट में उसको कम करने के लिए यूज होती है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। Preserve the properties of concrete, ये भी बिल्कुल सही है। तो जो कंक्रीट के जो गुण वगैरह होते हैं उसको संरक्षित करता है, सुरक्षित करता है। ऑप्शन ये भी बिल्कुल सही है। And prevent the losses of water by evaporation, तो ये भी बिल्कुल सही आंसर है। So all option are correct, ये सारे ही आंसर सही है। ऑप्शन डी हमारा आंसर हो जाएगा। क्यूरिंग के तो वैसे सभी को बताने की जरूरत नहीं कि क्यूरिंग से क्या होता है, तो ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये वो क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बोल रहा है कि the operation of removing humps and hollow of uniform concrete surface is known as. Uniform concrete की सतह के उभार और गड्ढे को हटाने के कार्य को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? मान के चलो कि आप स्लैब जो होता है उसकी कास्टिंग कर रहे हैं, तो वहाँ पे क्या होगा कि आपको थोड़े बहुत ऊपर के जैसे या फिर गड्ढे जैसे बने हुए दिखाई दे रहे हैं, तो उसको आपको प्लेन करना है, समतल करना है। तो उसके लिए एक लंबी जैसी पट्टी जैसी होती है, उसको हम यूज करते हैं, उसको हम स्क्रीड, स्क्रीडिंग बोलते हैं। लंबी जैसी आपने देखी होगी, उसको हम स्क्रीडिंग बोलते हैं। स्क्रीडिंग के बाद भी थोड़ा बहुत आपको आ, कुछ प्रॉब्लम रह जाती है, तो आपको उस सतह को जो बहुत ही मान के वो खुदरी रफ जैसी बच जाती है स्क्रीडिंग के बाद। तो स्क्रीडिंग के बाद आपको जो यूज करना होता है वो फ्लोट आप यूज करते हैं। फ्लोट जो होता है स्क्रीडिंग के बाद आप फ्लोट को यूज करते हैं। फ्लोट के बाद भी आपको बहुत ही ज़्यादा जो है समतल करना है, बहुत ही स्मूथ फेस आपको दिखाई देना है, तो उसके लिए उसके बाद आप ट्रॉबलिंग जो है उसको यूज़ करते हैं। स्क्रीडिंग, फ्लोटिंग एंड फिर ट्रॉबलिंग यूज करते हैं। इस क्वेश्चन में हमारा आंसर तो बी हो जाएगा। तो ये तीनों प्रोसेस को आप याद रखिए कि सबसे पहले कौन सी आप यूज करते हैं। वैसे सभी को पता होगा कि भाई कभी ना कभी आपने अपने घर पर या फिर किसी अपने पड़ोसी पर, पड़ोसी घर में देखा होगा कि भाई जहाँ पर स्लैब पड़ रहा है तो वहाँ पर सबसे पहले क्या यूज करते हैं, फिर क्या यूज करते हैं, फिर लास्ट में क्या यूज करते हैं। तो ये तीनों प्रोसेस होती है, तो आपको ये पता होना चाहिए। स्क्रीडिंग यूज करते हैं एस एफ टी, देखिए S F T, S screeding, F से फ्लोट एंड टी से क्या हो गया ट्रॉपलिंग। तो इस तरह से आप इसको यूज कर सकते हैं, एक ट्रिक के हेल्प से आप इसको याद कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अकॉर्डिंग टू हम रिकमेंडेशन ऑफ आईआरसी, हमारे इंडियन स्टैंडर्ड के रिकमेंड किया गया कि इस IS code के अकॉर्डिंग एक्सपेंशन जॉइंट जो होता है वो क्या होता है। एक्सपेंशन जॉइंट कहाँ पर आप यूज करते हैं? तो एक्सपेंशन आप वहाँ पर यूज करेंगे जहाँ पर मान के चलो कि कहीं प्लेन जगह थी तो उसके बाद वो अचानक ही चेंज हो गई, प्लेन की जगह थोड़ी आगे पीछे हो गई, तो उस जगह आप एक्सपेंशन जॉइंट को यूज करेंगे। ऑप्शन हमारा ये भी बिल्कुल सही आंसर है। And provide to ensure minimum resistance, minimum resistance जो होता है उसको इंश्योर करने के लिए भी आप एक्सपेंशन जॉइंट को यूज करते हैं। And are supported on separate column, separate column पर ये सपोर्ट करता है। सो ऑप्शन नंबर डी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे बात आती है कि भाई जो एक्सपेंशन जॉइंट होता है तो उसकी जो दूरी होती है वो कितनी होती है।
तो 30 से 45 मीटर की होती है। ऑप्शन डी बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन में हमारा। ये तो मोस्ट कॉमन क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर तो सभी को पता होगा कि भाई इस क्वेश्चन का आंसर क्या होने वाला है। तो देखिए, an aggregate is said to be flaky, flaky के लिए if its least dimension is less than, least dimension जो होती है लेस देन होती है कितनी, तो फ्लैकी की बात आएगी तो उस केस में हमारा आंसर थ्री बाई फाइव होता है of its mean dimension. Less than है यहाँ पे, इफ इट्स लीस्ट डिमेंशन जो है वो लेस देन होती है three fifth of its mean dimension. लेकिन इलोंगेशन की जब भी बात आएगी तो वो ग्रेटर देन होती है nine fifth of its mean dimension. Nine fifth जो होती है वो इलोंगेशन के केसेस में होती है। दोनों को केसेस को आप याद रखिए, ये दोनों केसेस इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला क्वेश्चन देखिए, the most useless aggregate, useless बेकार aggregate is one whose surface texture, उसकी जो बनावट होती है वो किस तरह की होती है। एग्रीगेट के बारे में आपको हमारे इंडियन स्टैंडर्ड 833 इस आईएस कोड में जानकारी जो है वो मिल जाती है कि भाई एग्रीगेट जो है वो ये होता है। सो, सबसे जो मोस्ट यूजलेस जो होता है वो हनी कॉम एंड पोरस जो एग्रीगेट होता है वो होता है मोस्ट यूजलेस। अगर हम एग्रीगेट की बात करें कि कंक्रीट में कितना परसेंटेज होता है तो अप्रोक्सीमेट 75 से 85% जो होता है वो एग्रीगेट का परसेंटेज जो होता है वो कंक्रीट में आपको देखने को मिलता है। ये पॉइंट याद रखिए, हो सकता है कि आने वाले एग्जाम में आपको इससे क्वेश्चन जो है पूछा जाए कि भाई एग्रीगेट का परसेंटेज कितना होता है कंक्रीट में। मोस्ट कॉमन क्वेश्चन है ये, हो सकता है कि पूछा जाए, तो इसको आप याद कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, beam curved in plane is design for, क्या आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का? तो इस क्वेश्चन का हमारा जो आंसर रहेगा वो डी आंसर रहेगा। Bending moment shear and torsional जो होता है उसके लिए प्रोवाइड किया जाता है। ऑप्शन डी हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन बोल रहा है कि size of fine aggregate does not exceed, fine aggregate जो होता है उसका साइज जो होता है किस वैल्यू से एक्सीड नहीं करना चाहिए। मोस्ट कॉमन क्वेश्चन है ये, कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि भाई कितना एक्सीड नहीं करना चाहिए। तो फाइन एग्रीगेट जो होता है चार पॉइंट पचहत्तर एम एम से ज़्यादा नहीं होता है, इससे कम ही इसकी वैल्यू होती है। लेकिन कोर्स एग्रीगेट इस वैल्यू से शुरू होता है, यानी कि मिनिमम वैल्यू जो होती है कोर्स एग्रीगेट की यही होती है। सो ऑप्शन नंबर डी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। Most common question.
अगला क्वेश्चन देखिए, Which one of the following test is used to test the aggregate for its abrasion resistance? Abrasion resistance के लिए आप कौन सा टेस्ट जो होता है वो करते हैं? तो देखिए सारे ही टेस्ट सभी को पता है कि भाई ये एब्रेशन रेजिस्टेंस के लिए आप ये सारे ही टेस्ट कर सकते हैं। ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि if the flange splice in plate girder is subjected to, flange splice जो होती है, flange splice in plate girder is subjected to, तो फ्लेंज स्प्लाइस जो होती है प्लेट गर्डर में वो किसके अधीन होती है, उस पर क्या लगता है? Bending moment and axial force जो होती है वही लगती है। सी आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन में। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है initial setting time of rapid hardening Portland cement is, rapid hardening Portland cement is nearly कितनी होती है? आधा मिनट्स, पाँच मिनट्स, थर्टी, फोर्टी फाइव मिनट्स, कितनी होती है? रैपिड हार्डनिंग पोर्टलैंड सीमेंट जो होता है उसको आप हाई अर्ली स्ट्रेंथ भी बोल, स्ट्रेंथ सीमेंट भी बोल सकते हैं, हाई अर्ली स्ट्रेंथ सीमेंट भी बोल सकते हैं। इसमें हायर परसेंट होता है किसका? ट्री कैल्शियम सिलिकेट का। रैपिड हार्डनिंग सीमेंट जो होता है इसका एक और नाम है हाई अर्ली स्ट्रेंथ सीमेंट। इसमें सबसे ज़्यादा आपको ट्री कैल्शियम सिलिकेट देखने को मिलता है, उस वजह से आपको रैपिड स्ट्रेंथ जो है वो मिलती है। इसको मोस्ट सूटेबल आप यूज़ कर सकते हैं, रोड की जो रिपेयर होती है उसमें आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर एक, एक दो क्वेश्चन और भी बन सकता है कि भाई अनसूटेबल, अनसूटेबल किसके लिए होता है, कि हम किसके लिए यूज़ नहीं कर सकते रैपिड हार्डनिंग सीमेंट को। तो जैसे कि ब्रिज वगैरह जो होते हैं, ब्रिजेज डैम्स वगैरह जो होते हैं, वहाँ पर हम इसको यूज़ नहीं कर सकते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसका थर्टी मिनट्स का जो होता है इनिशियल सेटिंग टाइम होता है एंड जो फाइनल होता है वो छः सौ मिनट्स का होता है। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर हम सिंपल ओबीसी की बात करें, ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट की, उसका भी सेम ही होता है थर्टी एंड छः सौ मिनट्स, दस घंटे भी कई बार छः सौ की जगह हो दिया हुआ होता है। एक मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ कि हाई एल्यूमिना सीमेंट भी होता है हमारे पास, हाई एल्यूमिना सीमेंट, उसका जो होता है इनिशियल सेटिंग टाइम साढ़े तीन घंटे का होता है एंड साढ़े पाँच घंटे का जो होता है वो फाइनल सेटिंग टाइम होता है हाई एल्यूमिना सीमेंट का। इसको भी आप नोट डाउन कर लीजिए। एक हमारे पास लो हीट सीमेंट होता है, उसको भी आप याद कर लीजिए, लो हीट सीमेंट।
लो हीट सीमेंट उसका एक घंटे का होता है, क्या होता है इनिशियल सेटिंग टाइम एंड 600 मिनट्स का जो होता है वो फाइनल सेटिंग टाइम होता है लो हीट सीमेंट। ये तीनों चारों के मैंने आपको बता दिए हैं, इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। सो, अगला क्वेश्चन देखिए, in the following question select the related word pair from the given alternative. यहाँ पर हमें रिलेटेड वर्ड जो है वो चूज करना है कि भाई यहाँ पे एक पेयर दिया गया है, अब यहाँ पे दो जो है क्वेश्चन मार्क दिए गए, इन दोनों में से कौन सा सही रहेगा। कार टायर, कार टायर। अब यहाँ पे आपको ऐसा ही जो संबंधित पेयर है वो चूज करना है, जैसे कि कार जो है वो टायर से रिलेट करती है, उसी तरह ये इन चारों में से कौन है ऐसा जो कि रिलेट करती है। हाउस घर जो होता है कमरा, लेबर जो होती है वो सैलरी, कैमरा जो होता है फोटो, हाउस जो होता है वो पीपल। क्या इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा? तो यहाँ पर जो हमारा आंसर रहेगा, जिस प्रकार कार जो होती है वो टायर से रिलेट करती है, उसी तरह हाउस जो होता है, घर जो होता है, उसमें कमरे होते हैं। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, in the following question select the related words. Same वही हमें रिलेटेड वर्ड जो है वही चूज करना है। तो देखिए ट्रायंगल जो होती है फिगर, अब बोल रहा है कि कार जो होती है वो किससे रिलेट करेगी भाई, यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। जिस तरह से ट्रायंगल जो होती है, त्रिभुज जो होती है वो फिगर यानी कि आकृति से रिलेट करती है, उसी प्रकार हमारे पास है यहाँ पे कार जो होती है वो किससे रिलेट करती है, वो कार जो होती है भाई एक वाहन होती है, गाड़ी होती है, सीट नहीं होती है, सड़क वगैरह ये नहीं होती है, उसी तरह से ये व्हीकल होती है। अगला भी सेम वैसा ही क्वेश्चन है, रिलेटेड वर्ड हमें चूज करना है। बोल रहा है कि घंटा जो होता है, बोल रहा है कि मिनट्स एंड किलोमीटर जो होता है वो उसमें क्या आएगा। देखिए जिस तरह से एक घंटे में 60 मिनट्स होते हैं, उसी तरह किलोमीटर जो होता है उसमें 1000 मीटर होते हैं। ऑप्शन मीटर से रिलेट करेगा हमारा ऑप्शन ए। तो ये इंपॉर्टेंट है, किस तरह के क्वेश्चन देखिए आपको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं, तो बहुत ही ज़्यादा कॉमन क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन देखिए, the idea of non cooperation movement during freedom struggle did not envisage. कौन सा आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का? तो देखिए असहयोग आंदोलन जो था उसमें कौन सा इन चारों में से शामिल नहीं था? तो जो आम दंगे जो थे, हिंसा जो थी वो शामिल नहीं था, क्योंकि ये गांधी जी से रिलेट करता है। तो आपको पता है कि ये जो था 1 अगस्त 1920 को आरंभ हुआ था असहयोग आंदोलन जो है गांधी जी के द्वारा। तो ये गांधी जी से रिलेट करता था, तो आपको पता है कि इसमें दंगे वगैरह तो गांधी जी क्योंकि अहिंसा के पुजारी थे, इसलिए ये क्वेश्चन आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। Who among the following participate in the salt satyagraha of Gandhi? निम्नलिखित में से किसने गांधी जी के नमक सत्याग्रह में भाग लिया? इन चारों में से किसने भाग लिया था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो जो सोल्ट सत्याग्रह था, नमक सत्याग्रह जो था, वो गांधी जी ने 12 मार्च 1930 को अपने 78 अनुयायी थे, उनके शिष्य वगैरह जो थे उनको, उनके साथ साबरमती आश्रम जो था वहाँ से शुरू किया था। तो इन सा-, इन सभी में से सारे ही इंक्लूड थे, सभी शामिल से। ऑप्शन नंबर डी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला और लास्ट क्वेश्चन देखिए हमारे इस वीडियो का। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, साथ में बेल आइकन को दबा लो। देखिए क्वेश्चन बोल रहा है कि which among the following is not result of underground water action. Underground water जो होता है उसका कौन सा एक्शन नहीं है, आपको ये बताना है। तो फिर योइड जो होता है वो इसका आंसर नहीं होगा, बाकी सारे हैं। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे मोस्ट 20 क्वेश्चन। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, साथ में बेल आइकन को दबा लो। मिलते हैं ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में।